नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मस्को न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पेट परीक्षा के परिणाम के संबंध में कि इसका परिणाम अब लेट क्यों होगा और आपकी लेखपाल भर्ती फिर कब तक आएगी और लेखपाल भर्ती में कितने गुना बच्चे बैठेंगे मुख्य परीक्षा में, मतलब पेट में कितने गुना बच्चे पास किए जाएंगे जो मुख्य परीक्षा देंगे। इस बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों शुरू करता हूं। सबसे पहली बात तो पेट परीक्षा की आंसर की के बारे में बात करने वाला हूं। देखिए, पेट परीक्षा की जो आंसर की है वो आपको 6 या 7 सितंबर तक देखने को मिलेगी। ठीक है, कम से कम अब से 8 या 10 दिन के अंदर ही आपको आंसर की देखने को मिलेगी। उससे पहले पेट परीक्षा की ऑफिशियल आंसर की जारी नहीं की जाएगी। ठीक है, डेट है आपकी 6 या 7 सितंबर तक। अब आंसर की आने के बाद क्या-क्या प्रक्रियाएं होती हैं। देखिए, जब आंसर की आ जाती है तो उस आंसर की में जो गलत प्रश्न होते हैं क्वेश्चन पेपर में, उन गलत प्रश्नों पर छात्रों से ऑब्जेक्शन लिया जाता है कि मतलब जिस छात्र को जिन जिन प्रश्नों पर शंका है कि ये प्रश्न गलत है या इसका जो आंसर दिया हुआ है आंसर की में वो गलत है, तो उन प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन लिया जाता है छात्रों से, और ये ऑब्जेक्शन वाला कार्य कम से कम एक सप्ताह तक चलता है। तो अगर 7 सितंबर तक आंसर की आती है तो 14 सितंबर तक आपका ऑब्जेक्शन वाला कार्य चलेगा। ठीक है, और ऑब्जेक्शन वाला कार्य पूरा होने के बाद कम से कम 10 से 15 दिन तक, ठीक है, उस ऑब्जेक्शन का निस्तारण किया जाता है। अगर कोई और आयोग होता तो ये काम जल्दी भी हो जाता, लेकिन ये यूपी ट्रिपल एस सी है, कम से कम 10 से 15 दिन का समय लेगा ऑब्जेक्शन का निस्तारण करने में, ऑब्जेक्शन को सॉल्व करने में। तो 15 और 15, 25 से 30 सितंबर तो ये हो गया। उसके बाद दोस्तों जो ओ एम आर शीट्स हैं उनकी होती है स्कैनिंग, और ओ एम आर शीट की स्कैनिंग होने के बाद ही आपका परिणाम जारी होता है। तो ये काफ़ी लंबी प्रक्रिया होती है। अब जिस तरह से यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन ने ये बताया है कि हम सितंबर के लास्ट सप्ताह तक पेट परीक्षा का परिणाम जारी करने का प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे। देखिए, केवल ये कोशिश है और कुछ नहीं है। आपको बता दूं, पेट परीक्षा का परिणाम सितंबर के महीने में बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप सितंबर में कोई भी उम्मीद ना लगाएं। ठीक है, आपको पेट परीक्षा का परिणाम कब तक देखने को मिल सकता है? तो भैया अगर परिणाम की बात करूं ना, तो कम से कम 20 अक्टूबर तक आपको इंतजार करना पड़ेगा पेट परीक्षा के परिणाम के लिए।
ठीक है, 20 अक्टूबर से पहले पेट परीक्षा का परिणाम किसी भी हालत में जारी नहीं होगा, एकदम बता रहा हूं, 100% सत्य है। नहीं तो आप देख लेना, मेरी बात गलत नहीं होगी। और परिणाम को लेकर जो भी जानकारी मैं देता हूं वो एकदम 100% ऑफिशियल होती है। आपने पिछले कई महीनों में ये बात देख ली भी होगी और मुझको आजमा कर देख भी लिया होगा। तो कम से कम 20 अक्टूबर से पहले आपका परिणाम पेट का जारी नहीं होगा। यूपी ट्रिपल एस सी इन प्रक्रियाओं को करने में काफ़ी समय ले जाता है। जो प्रक्रिया 5 दिन की होती है उस प्रक्रिया में 15 दिन का समय यूपी ट्रिपल एस सी ले जाता है। और दोस्तों एक बात और भी सत्य है कि यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर कर्मचारियों की बिल्कुल कमी है, इस बात में कोई शक नहीं है। और मैंने आपको ये बात बहुत दिन पहले बताई थी और आज भी बता रहा हूँ, यूपी ट्रिपल एस सी में केवल 85 से 90 कर्मचारी हैं जो कार्य करते हैं और ये संख्या काफ़ी कम है। जिस हिसाब से यूपी ट्रिपल एस सी को उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा भर्तियां करने की जिम्मेदारी दी गई है, उस हिसाब से यूपी ट्रिपल एस सी में कर्मचारियों की संख्या बहुत कम है। ठीक है, और ये बात खुद यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी चेयरमैन अभी तक रहे हैं उन्होंने ये बात बोली है, चाहे वो पालीवाल जी रहे हों, चाहे वो ए के सिन्हा जी रहे हों, चाहे वो आज की डेट में प्रवीर कुमार जी हैं। तो जो भी यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन रहे हैं उन्होंने सभी ने ये बात बोली है कि भैया इसमें कर्मचारियों की संख्या बहुत कम है और सरकार को इसमें जो है इस बारे में विचार करना चाहिए कि सरकार इसमें कर्मचारियों की संख्या को बढ़ाए, चाहे वो संविदा पे रखे कैसे भी रखे, लेकिन कर्मचारियों की संख्या से बढ़नी चाहिए, तभी आपकी भर्तियां समय से पूरी हो पाएंगी। और आपको बता दूं फिलहाल आज की डेट में 20 भर्तियां यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर अब भी पेंडिंग है और 20 भर्तियां कोई बड़ी संख्या होती है काफ़ी। ठीक है, दो चार भर्तियों तो बात अलग है, लेकिन 20 भर्तियां पेंडिंग होना बहुत बड़ी बात होती है। ठीक है, तो परिणाम लेट होना ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। यूपी ट्रिपल एस सी के सभी परिणाम इसी वजह से भी लेट होते हैं। अब बात करते हैं लेखपाल भर्ती के संबंध में कि लेखपाल भर्ती आपकी कब तक आ सकती है। दोस्तों अगर 20 अक्टूबर तक पेट परीक्षा का परिणाम जारी होता है तो परिणाम जारी होने के बाद ही लेखपाल की भर्ती आपकी आएगी। ठीक है, और लेखपाल की भर्ती की परीक्षा को यूपी ट्रिपल एस सी ने अपने कैलेंडर में नवंबर में कराने के लिए बोला था, तो मैं आपको बताना चाहता हूं नवंबर में आपकी परीक्षा किसी भी हालत में नहीं होगी। ये बात आप बिल्कुल लिख लीजिए। ठीक है, क्योंकि जब तक पेट परीक्षा का परिणाम जारी नहीं हो जाता तब तक लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा और परिणाम जारी होने के बाद ही लेखपाल की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो पाएगा। और आपको बताना चाहता हूं नवंबर में लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होगा, नवंबर के प्रथम सप्ताह तक ही इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो पाएगा और नोटिफिकेशन जारी होने के कम से कम डेढ़ से दो महीने बाद ही आपकी परीक्षा हो पाएगी। तो जो आयोग ने नवंबर में परीक्षा कराने का प्रस्ताव दिया था वो आपको उस पर आपको भरोसा नहीं करना है, आपको पढ़ाई करने के लिए और समय मिल जाएगा। अब आपकी परीक्षा दिसंबर लास्ट या जनवरी की शुरुआत में होगी, ठीक है। अब बात करता हूं मैं लेखपाल भर्ती की जो मुख्य परीक्षा होगी उसमें कितने गुना बच्चे बैठेंगे, मतलब जो पैट का परिणाम आएगा उसमें कितने बच्चे लिए जाएंगे जो मुख्य परीक्षा लेखपाल की देंगे। तो आप सबको बता दूं कि डेढ़ लाख के आसपास छात्र लेखपाल की मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। सीधी सीधी बात यह है, पेट परीक्षा में डेढ़ लाख बच्चे क्वालिफाई कराए जाएंगे और ये एक बहुत बड़ी संख्या होती है। और ये बात आपको मैंने पहले भी बताई है, डेढ़ लाख बच्चे पेट परीक्षा को पास करेंगे और ये सभी बच्चे जो है लेखपाल भर्ती की मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। और लेखपाल के पदों की संख्या बहुत है दोस्तों, आठ हज़ार प्लस पद हैं। जहां तक जानकारी मुझे मिली है आठ हज़ार आठ सौ के आसपास इसमें पद हैं, ठीक है दोस्तों। बहुत अच्छा मौका है लेखपाल बनने का और उत्तर प्रदेश के अंदर आपको लेखपाल की भर्ती बहुत जल्द पूरी हो, हो जाएगी और बाईस में चुनाव भी हैं और चुनावों को देखते हुए ये भर्ती की प्रक्रिया बहुत जल्दी पूरी होगी। दोस्तों बहुत अच्छा मौका है, मौके पे चौका मार दीजिए, जी जान से पढ़ाई कीजिए और जिन बच्चों ने अभी पढ़ाई शुरू नहीं की है वो पढ़ाई पूरी जी जान से शुरू कर दीजिए, आपको और भी समय मिलेगा इस भर्ती की मुख्य परीक्षा को देने में, ठीक है दोस्तों। तो ये खबर है मेरी तरफ से यूपी ट्रिपल एस सी की पेट परीक्षा के परिणाम के संबंध में और 8000 प्लस लेखपाल की भर्ती के संबंध में। किसी और भर्ती के बारे में कोई भी जानकारी मुझे मिलेगी तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।